Hello everyone, welcome back to my channel Parenting and Education Finally, waiting list बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुश कबरी आई है आज से waiting list के बच्ची के admission clear हो जाएगी जिन भी बच्चों का नाम waiting list में है उनके admission clear हो जाएगी तो क्या है इस बात के detail जानकारी आज की वीडियो में आपको मिलने वाली है तो मेरी request है कि आज का ये वीडियो आप पूरा देखिए अगर आपको कोई doubts आते हैं कोई queries हैं तो आप please मुझे comment करिए मैं आप try करूँगी कि आपके सारी comment का जवाब तो चलो तो आज का वीडियो शुरू करते है finally अभी RTE ने decision लिया है कि अभी जो भी बच्चे waiting list में है उनके हम admission लेंगे क्योंकि इस साल हमने देखा है कि 5th April को first list लगी थी और उसके बाद admission के date डिले होते जाले थी और उसकी last date थी 22 मही लेकिन अब सरकार ने फैसला लिया है कि अभी 23 मही से जो waiting list के बच्चे है उनके admission वो confirm करेंगे so waiting list के वालों के लिए बहुत बड़ी खुशकपरी है क्योंकि अभी भी 30,000 सीटे बाकी है और इस सारी 30,000 सीटे है वो सरकार को waiting list के बच्चों से ही confirm करनी है so waiting list के लिए खुशकपरी है क्योंकि अभी उनके admission क्लियर हो जाएगी और ऐसी waiting list से जूड़ी जानकर जानने के लिए चैनल को प्ली सस्क्राइब कर दिजिए और हमारे बेल आइकन को हिट कीजिए इससे सबसे पहले आपको हमारी वीडियो के notification मिल जाएगी और मैं ट्राइ करूँगी कि सारी जानकारी आपको जल्द जल्द मिले so आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलती ही नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ बाय टेक क्या